जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आइए इस वीडियो में हम एक नोट्स देखेंगे, मैकाले का विवरण पत्र, जो कि Shailavi Mishra के द्वारा लिखा गया है। मैंने अपने लास्ट वीडियो में रिक्वेस्ट किया था कि इसको अपने शब्दों में नोट्स बना के भेजिए, तो ये नोट्स Shailavi Mishra के द्वारा बहुत ही अच्छा नोट्स बनाया गया है और ये दर्शाएगा आपको, ये बताएगा कि आपको एग्जाम्स में कितना लिखना है और कैसे लिखना है। ठीक है, तो एक नोट्स को जो इन्होंने बनाया है मैकाले का विवरण पत्र, एक बार हम इसको पूरा पढ़ लेते हैं, फिर हम इसको रिव्यू करेंगे। अगर कुछ कमी या कुछ संशोधन या कुछ होगा तो मैं उसके बारे में कमेंट करूँगा। तो पहले आइए एक बार मैकाले का विवरण पत्र समझ लेते हैं। देखिए, जब स्टूडेंट्स बना के भेजते हैं तो इसको समझने में आसानी होता है, ठीक है, इसको आप अच्छे से समझ पाएंगे और फिर आपको समझ में आएगा कि हमें कितना लिखना है, कहाँ तक लिखना है, क्योंकि एग्जाम्स में आपको ही लिखना पड़ता है। अगर मैं कुछ बनाता हूँ तो वो पीडीएफ से ज़्यादा आपका अपना लिखा हुआ काम आएगा। तो एक बार वीडियो शुरू करने से पहले thank you so much Shailavi Mishra मुझे नोट्स भेजने के लिए, and thank you so much आपने नोट्स बनाया और मुझे तक भेजा। तो आइए आपके नोट्स को देखते हैं और समझते हैं कि आपका नोट्स कैसा है और फिर उसके बारे में जो भी रिव्यू होगा आपको बताया जाएगा। तो सबसे पहले आपने हेडिंग डाला मैकाले का विवरण पत्र और आपने लिखा कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1813 ईस्वी में से एक आज्ञा पत्र जारी किया। इस आज्ञा पत्र में कंपनियों ने, इस आज्ञा पत्र में कंपनियों ने भारतीय शिक्षा के उत्तरदायित्व को स्वीकार किया और 1 लाख रुपए की धनराशि जनसाधारण की शिक्षा पर खर्च करने का निश्चय किया, लेकिन इस संबंध में कोई महत्वपूर्ण कदम नहीं उठाया गया। इसके बाद प्राच्य पश्चात विवाद जन्म ले लिया। ठीक है, अब सही बात है कि जो आ, हमारा विवरण पत्र आया था वो प्राच्य प्राच्य पश्चात विवाद को हल करने के लिए ही आया था। आपने प्राच्य पश्चात विवाद को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया कि प्राच्यवादी कौन थे और पश्चातवादी कौन थे। जो हिंदी भाषा, अरबिक भाषा, संस्कृत भाषा, यानी कि जो भारतीय भाषाओं का समर्थन कर रहे थे वो थे हमारे पास प्राच्यवादी। यहाँ पे हमारे पास प्राच्यवादी थे, ठीक है, प्राच्यवादी थे। और जो अंग्रेजी भाषा का समर्थन कर रहे थे वो पश्चात्य भाषा का, वो हमारे पास क्या थे, वो हमारे पास थे दोस्तों पश्चात्यवादी। बहुत अच्छा, ठीक है। मैकाले का भारत आना, मैकाले भारत क्यों आए थे? चलिए, 10 जून अठारह सौ चौंतीस को सुप्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री लॉर्ड मैकाले, मैकाले एक अच्छा शिक्षा जानने वाले थे, अच्छा वकील भी थे। गवर्नर जनरल की काउंसिलिंग के सदस्य के रूप में भारत आए। तत्कालीन गवर्नर जनरल, उस समय के जो गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने मैकाले को बंगाल की लोक शिक्षा समिति का प्रधान नियुक्त किया। मैकाले के सामने तीन मुद्दे रखे गए। कौन कौन से मुद्दे रखे गए? 1 लाख रुपए की धनराशि कैसे व्यय करनी है इसकी व्याख्या करना है, और साहित्य शब्द की व्याख्या करना है, और भारतीय विद्वानों का व्याख्या करना है। जैसे धारा 43 में जो तीन शब्द थे, तीन चीज़ें थी, 1 लाख रुपए कैसे खर्च करना है, भारतीय साहित्य का मतलब क्या होगा और भारतीय विद्वान का मतलब क्या होगा। तो ये मैकाले के सामने ये तीन मुद्दे थे, इन्हीं की व्याख्या करनी थी। तो मैकाले के समक्ष प्रस्तुत मुद्दों की व्याख्या मैकाले ने कैसे करी? 1 लाख रुपए की धनराशि को व्याख्या करते हुए मैकाले ने स्पष्ट किया कि 1 लाख रुपए की धनराशि को खर्च करने के लिए भारतीय सरकार कोई बाध्य नहीं है। किसी भी प्रकार यह धन किसी भी प्रकार का कोई बंधन नहीं है और वह इसे अपनी इच्छा अनुसार व्यय कर सकती है। बिल्कुल सही बात है। साहित्य शब्द का व्याख्या करते हुए मैकाले ने क्या कहा? मैकाले ने लिखा कि 1813 के में, में उल्लेखित साहित्य शब्द का अंग्रेजी साहित्य में है, न कि संस्कृत, अरबी और फारसी भाषा। उन्होंने कहा कि भारतीय साहित्य के अंतर्गत केवल संस्कृत और अरबी साहित्य नहीं अपितु अंग्रेजी साहित्य भी शामिल है। बिल्कुल सही किया उन्होंने। अब भारतीय विद्वानों की व्याख्या करते हुए मैकाले ने क्या कहा? भारतीय विद्वानों की व्याख्या करते हुए मैकाले ने बताया कि भारतीय विद्वानों का संबंध न केवल उर्दू के मौलवी और संस्कृत के पंडित ही हैं, अपितु अंग्रेजी के विद्वान भी आएंगे। और एक अच्छा कोट यहाँ पे आपने लिखा है कि मैकाले के अनुसार भारतीय विद्वान वह है जो लॉक के दर्शन और मिल्टन की कविताओं से परिचित है। मतलब साफ तौर पे जो लॉक के दर्शन और मिल्टन की कविताओं से परिचित है, जो इंग्लिश के जानकार हैं, उन्हीं को इन्होंने भारतीय विद्वानों के अंदर संज्ञा दी। चलिए लास्ट में आपने यहाँ पे लिख दिया कि मैकाले के विवरण पत्र का आप शिक्षा पे प्रभाव कह लीजिए या भारतीय शिक्षा में योगदान कह लीजिए। गुण हम कहने से बचेंगे, गुण कह सकते हैं बट उनके गुण क्या, वो खुद अंग्रेजी था, वो हमारे लिए क्या अच्छा करके जाएगा, लेकिन फिर भी कुछ तो अच्छा किया, कुछ तो फ़ायदा हुआ। फ़ायदा किस तरह यह हुआ कि प्राच्य पश्चात के विवाद में कुछ सुझाव दिया गया, ये मामला हल करने की कोशिश की गई। प्रगति शिक्षा, प्रगतिशील शिक्षा की वकालत, प्रोग्रेसिव एजुकेशन की वकालत की कि भैया विज्ञान से जोड़िए, शिक्षा से पढ़ाइए, अंग्रेजी पढ़ाइए, ये सारी बातें मैकाले ने कही। चलो ये बात सही है। भारत में अंग्रेजी शिक्षा को मैकाले लेके आए, सही बात है। और यहाँ पे बेहतर है अगर हम लिख दें कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा के जनक मैकाले कहे जाते हैं। पश्चात ज्ञान विज्ञान का द्वार खोला गया, अच्छी बात है। धार्मिक शिक्षा पर, धार्मिक शिक्षा के रोक मतलब उसके अलावा अंग्रेजी शिक्षा पे बल दिया गया, ठीक है। भारत में जागरूकता का उदय, आधुनिक भारत में शिक्षा की संरचना का शिलान्यास, आधुनिक भारत की शिक्षा का संरचना का शिलान्यास मैकाले को कहा जाता है। नई शिक्षा नीति की घोषणा, इसके बाद से नई शिक्षा की घोषणा हो गई, तो यहाँ पे पॉजिटिव बातें हो गई। मैकाले के विवरण पत्र की दोष की बात करें तो उनका जो, जो व्याख्या था धारा 43 का, वो कम्प्लीटली पश्चात्यपूर्ण रहा, वो कम्प्लीटली अंग्रेजी की तरफ झुका हुआ रहा, तो ये उनका दोष हो गया। शिक्षा का माध्यम उन्होंने अंग्रेजी बनाया। भारतीय साहित्य का अपमान किया, बिल्कुल किया। भारतीय भाषाओं की उपेक्षा की, बिल्कुल की। उच्च वर्ग के लिए शिक्षा की व्याख्या करना, उन्होंने उच्च वर्ग के लिए शिक्षा का व्याख्या किया, जो उस समय उच्च वर्ग थे, जो उस समय अमीर थे, उनके लिए शिक्षा की व्याख्या की। या निस्यनन सिद्धांत से भारत में भेदभाव का बढ़ाया। निस्यनन सिद्धांत आपने यहाँ पे मेंशन किया, मैं इसके लिए अप्रिशिएट करूँगा। ये एक फिल्ट्रेशन थियरी, मैकाले ने एक थियरी दिया था, एक कॉन्सेप्ट दिया था, हिंदी में इसको निस्यनन सिद्धांत और अंग्रेजी में फिल्ट्रेशन थियरी कहते हैं, मैं अभी उसको बताऊंगा, बट आपने बहुत अच्छा किया यहाँ पे, यहाँ पे मेंशन किया।
उससे भारत में भेदभाव को बढ़ावा मिला, ठीक है। भारतीय अपेक्षाओं में विद्या, भारतीय भाषाओं के विद्यालयों को बंद कराना, ठीक है, अंग्रेजी पे बल दिया गया, भारतीय भाषाओं को नीचे दिखाया गया। भारतीय साहित्य में मुद्रण, भारतीय की भाषाओं में पब्लिकेशंस को रोका गया और धार्मिक शिक्षा की उपेक्षा की गई। शिक्षा का उद्देश्य बाबू तैयार करना, बाबू तैयार का मतलब नौकर तैयार करना, नौकरी के लिए शिक्षा कंप्लीट उन्होंने बना दी। तो ये हो गया आपने जो कंप्लीट नोट्स लिखा है, ओवरऑल बहुत ही अच्छा नोट्स लिखा है। मैं आपको थोड़ा सा इस पर फीडबैक देते चलूँगा। ऐसा ये बेस्ट नोट है, नोट्स है, अच्छा बनाया आपने। मैं इसमें कुछ कमी तो नहीं कहूँगा कि हाँ ये कमी है, ये कमी है, क्योंकि देखिए किताब में और आपके नोट्स में फ़र्क होता है, ठीक है। आप जब नोट्स बनाते हैं और किताब में फ़र्क होता है, किताब में तो भाई हमें कुछ भी प्रिंट करा देना है, ठीक है, या फिर मैं पीडीएफ बना रहा हूँ तो मैं पीडीएफ में कहीं से कॉपी पेस्ट कर दूंगा, लेकिन जब आप नोट्स बनाएंगे तो आपको शब्दों का ख्याल करना रहता है। तो आपने बहुत ही अच्छा नोट्स बनाया है, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत आपको फीडबैक दे देता हूँ, आ, मतलब कमी निकालने के लिए नहीं और इसको और, और अच्छा बनाने के लिए। एग्जाम्स में आप अगर ऐसे लिखती हैं बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो, तो चलिए देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1813 ईस्वी के एक आ, के आज्ञा में एक आज्ञा पत्र जारी किया। इस आज्ञा पत्र में कंपनी ने भारतीय शिक्षा का उत्तरदायित्व स्वीकार किया, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इसमें मतलब एक चीज़ और ऐसा करेगा कि जो आज्ञा पत्र आया था वो ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए जारी किया गया था, ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा जारी किया गया था, ठीक है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए 1813 ईस्वी में एक आज्ञा पत्र जारी किया गया, ठीक है। और जैसा मैंने आपको बताया भी था कि इस संबंध में कोई महत्वपूर्ण कदम नहीं उठाया गया से बेहतर वाक्य हो सकता है कि व्यय करने की स्पष्ट व्याख्या नहीं की गई थी, ठीक है। तो ये ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। बाकी ये आपने बहुत अच्छा किया। अगर लॉन्ग आंसर में पूछता है, जैसे लॉन्ग आंसर में पूछता है तो आप प्राच्यवादी एक हेडिंग डाल के, प्राच्यवादी हेडिंग डाल के उसके अंतर्गत इन चीज़ों को लिख दीजिएगा। क्या लिखेंगे प्राच्यवादी में कि प्राच्यवादी में ज़्यादातर कंपनी के पुराने और अनुभवी कर्मचारी थे जिनकी मांग क्या थी, हिंदी, संस्कृत और फारसी भाषा। तो इसकी थोड़ी सी व्याख्या कर देंगे, ठीक है। वैसे एक और हेडिंग डाल देंगे पश्चात्यवादी। पश्चात्यवादी के अंतर्गत कौन थे, कंपनी के नए कर्मचारी थे, नौजवान थे, जिनकी ये डिमांड थी, अंग्रेजी भाषा की डिमांड थी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लॉन्ग में पूछता है तो कुछ यहाँ पे और हम सुधार कर सकते हैं, बाकी ये बना बहुत ही बेस्ट है, ठीक है। उसके बाद जो आपने ये तीन चीज़ लिखा है ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया, क्योंकि आपने थोड़े शब्दों में पूरी बात यहाँ पे कह दी कि मैकाले के सामने क्या था, मतलब मैकाले क्यों आए थे। तो इन तीन वाक्यों में आपने पूरा स्पष्ट कर दिया कि मैकाले आए थे भाई कि धारा 43 में जो 1 लाख रुपए की राशि थी उसकी व्याख्या करने के लिए, भारतीय साहित्य का मतलब बताने के लिए, भारतीय विद्वान का मतलब बताने के लिए। कंप्लीट हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये आपने उसकी व्याख्या कर दी, परफेक्ट कर दी, और आपने हेडिंग बना के लिखा, परफेक्ट लिखा। ऐसे ही एग्जाम में लिखना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा हेडिंग बनाएंगे तो जो कॉपी चेक कर रहा है वो हेडिंग समझ जाएगा, चलो 1 लाख रुपए के साथ, तो ऐसे समझ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक परफेक्ट है।
अब लास्ट में आपने ये लिखा मैकाले का, ये दो परफेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, आ, अच्छा बना है। एक चीज़ अगर आप और ऐड करना चाहें तो वो ऐड कर लीजिएगा। जैसे ये व्याख्या आपने किया, ठीक है, तो इस व्याख्या के बाद एक हेडिंग अगर आप चाहें लिखना चाहें कि अंग्रेजी के पक्ष में मैकाले का तर्क, मैकाले ने क्या तर्क दिया था, अगर आप उसको ऐड करना चाहें तो ऐड कर लेंगी और ज़्यादा सही हो जाएगा। लॉन्ग के लिए, मतलब लॉन्ग में पूछता है तब, बाकी शॉर्ट्स में तो इतना ठीक है, कितना हम लिखेंगे भाई, हमें तो अपने टाइम को देखना है, हमें तो अपने पेपर को मैनेज करना है, हमें भाई हम हमें और भी क्वेश्चंस करना होता है, तो मैं उसे समझ सकता हूँ। तो जैसे इसके बाद अगर आप एक और हेडिंग ऐड करना चाहें कि अंग्रेजी के पक्ष में मैकाले का तर्क क्या था, तो उसमें आप बता सकते हैं कि उन्होंने बताया था कि ये विज्ञान की भाषा है, व्यापारियों द्वारा बोले जाने वाली भाषा है, और अंग्रेजी के बारे में जो उन्होंने बताया था कि अंग्रेज हमारे यूरोप का एक अलमारी का सेल भारतीय शिक्षा संपूर्ण साहित्य के बराबर है। इस तरीके से जो उन्होंने तर्क दिया था, अगर आप चाहें तो इसके बाद से एक हेडिंग बना के लिख सकते हैं कि अंग्रेजी के पक्ष में मैकाले का तर्क क्या था। अगर लॉन्ग में पूछता है तो आप इसको कर सकते हैं। ओवरऑल बहुत अच्छा नोट्स है, परफेक्ट नोट्स है। मैं आपको एक बता, बात बता दूँ, मतलब b.Ed में ऐसे कोई बारीकी से चेक नहीं करता, ऐसे पढ़ के चेक नहीं करता। तो कंप्लीट नोट, बहुत अच्छा नोट्स। और सबसे अच्छी बात कि आपने हेडिंग जो बना के लिखा है, मैकाले का विवरण पत्र, क्यों आगमन आया, ये तीनों चीज़ व्याख्या कर दी, फिर उसके बाद ये व्याख्या कर दी, ठीक है। एक और हेडिंग अगर डाल लेती हैं कि उनके तर्क, तो कंप्लीट हो जाएगा। सो ओवरऑल ये बहुत अच्छा नोट्स है। So thank you so much, आपने बनाया और आपने मुझे भेजा। मैं आशा करता हूँ, डोंट बी ऑफेंसिव अगर मैंने कुछ बताया तो, मैं आशा करता हूँ कि आपको और समझ में ये चीज़ें आए होंगी और आपका ये नोट्स हेल्प करेगा दूसरों के लिए। तो एक हम्बल रिक्वेस्ट, जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप भी नोट्स बना सकते हैं तो प्लीज़ बनाइएगा। मुझे Telegram पे, Instagram पे, व्हाट्सएप पे, कहीं भी मुझे भेजिएगा, फिर मैं, मुझे बहुत खुशी होती है जब आप तक की तरफ से फीडबैक आता है तो मुझे बहुत खुशी होती है। तो चलिए इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। शैलवी, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके एग्जाम्स के लिए। अगर ऐसे बना के लिखेंगी, आपकी हैंड राइटिंग भी बहुत अच्छी है, टचवुड, <laughs> और अच्छा हो जाएगा आपका, परसेंटेज अच्छा आएगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो नोट्स बना के भेजने के लिए। और भी नोट्स हैं मेरे पास, मैं उस पर रिव्यू करूँगा, उस पर बात करूँगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। एक बार फिर से सभी चैनल की तरफ से और सभी बच्चों की तरफ से, देखने वाले बच्चों की तरफ से, जिनको ये नोट्स मिला है उनकी तरफ से शैलवी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching. नहीं जुड़े हैं चैनल से सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में अपनी राय प्रतिक्रियाएं जरूर दीजिएगा, और आपको कैसा नोट्स लगा शैलवी का ये आप हमें ज़रूर कमेंट में बताइएगा। तो फिर फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।